तो दोस्तो आप देख रहे हैं कि एक सांप बीज में आया मशीन का तो दोस्तो एक बार फिर से आपका मेरे जूटू चैनल जास वीडियो सो में आपका जबाकत है तो दोस्तो आज की जे जो वीडियो है फिर से कसान वाईयों को लिए होने वाली है क्योंकि आज की जे जो वी के साथ ज्यूश करने पड़ती है तो इसको में भी खुद भी चलाँगा वो मैं आपको बताऊंगा तो दोस्तों अभी मैं आपको दिखाऊंगा कि जे किस तरह से काम करती है और अगर बंदे को चलाने का सही से तरीका हो तो बिल्कुल बंदा अच्छे से इसको चला सकता है इतना ज्यादा मुश्किल भी नहीं है चलाना और गास बिल्कुल जड़ से निकालती है तो मैं अभी आपको दिखाऊंगा बंदा एक हमारा काट रहा है मैं अभी उस आपको पीछे दिखाने की तो दोस्तों भी आप देख रहे हैं कि यह हमारे बाई लगे हुए हैं यह नहीं काटा जा रहा है तो आप देख सकते हैं अभी मैं आपको नीचे से दिखाने की कोशिश करूंगा उसके बाद खुद भी ट्राइ करेंगे कि किस तरह से यह काम करती है पहले कभी मैंने भी चलाई नहीं है तो अभी फिर से एक बार ट्राइ करके देखेंगे हम तो गंटे में पांच शेसो देने में कोई बंदे को ज्यादा चुकते नहीं है तो यह काटना भी इसके साथ काफी ज्यादा असान है इतना मुश्किल नहीं थोड़ा से बंदे को त्रीका आ जाए तो बंदा देख सकते हैं कि बिल्कुल जमीन के साथ आप निक्चे देख रहे हैं कि अब भी में खुद चलाने लगाऊं ट्राइ करेंगे इसको चलाने की तो देखते हैं कि चलती है कि नहीं चलती हमसे अपनी तरफ से तो फुली कोशिश रहेगी कि चला लें कि पहले उसको स्टार जाते है कि अब इस टार तो मैंने एक नमबर कर दी है कि अब है कि तो बी ट्राइ करते हैं कि चलती है कि नहीं हमसे ह। इस अ हुआ है अ हुआ है हुआ है कि हुआ है कि आप smellsुण लान गें तना साथा है तो कफीज आफ दिश्या इसे पहले कभी प्राव्य नहीं है कोशिश करें बंदा तो हो सकता है तो आप देख रहे हैं कि एक सांप बीज में आया रास को कट देख सकते हैं नहीं चार फिक होगा तो इतनी खतरनाग है जे मिशीन अगर बंदा गलती अगर बंदे के पैर के साथ लग जाए तो ये बड़ा कुछ कर सकती है आप देख सकते हैं इसको दोस्तों आप देख रहे हैं कि ये जो एरिया था इसको काटर में पूरे दो गंटे लगे हैं दो गंटों में काट के बाई हमारे फ्री हो गए हैं तो काफी जल्दी काटा है इ इससे कि मेरी आने वाली नई वीडियो की आपको नोटिफिकेशन मिल सके और जल्दी आप से अब अगली वीडियो में मिलेंगे